Hello and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट के एग्जाम्स होने वाले हैं आईटीआई के, चाहे आप सेशन 2021 के स्टूडेंट हो, चाहे सेशन 2022 के हो, चाहे भी कोई भी स्टूडेंट हो, चाहे सप्लीमेंट्री स्टूडेंट हो, सभी के आप लोग को बता दें कि फाइनली जो है डिसाइड किया गया है कि आप लोग के जो एग्ज़ाम ऑनलाइन होते हैं सभी को रद्द कर दिया जाएगा और सभी एग्ज़ाम को फिर से offline लिया जाएगा। जैसे पहले एग्ज़ाम्स लिए जाते थे offline, उसी तरीके से फिर से एग्ज़ाम जो है वो offline लेने की बात चल रही है। ताकि कौन कौन से स्टूडेंट offline में शामिल होंगे, कौन कौन से स्टूडेंट ऑनलाइन में शामिल होंगे, चलिए हम इस पे जो है बता देते हैं पूरी डिटेल में, क्योंकि अभी मीटिंग्स चल रही हैं आप लोगों के लिए कि जल्दी से जल्दी सभी एग्ज़ाम को offline किया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं, बहुत सारा स्टूडेंट जो है वो फेल हो रहे हैं। ठीक है, तो आपको बता दें कि फेल का कारण जो है वो बस यही है, ऑनलाइन का जो एग्ज़ाम होता है इस इसके कारण काफ़ी स्टूडेंट जो है वो फेल कर रहे हैं। तो क्या रीज़न है, कैसे आप लोग का एग्ज़ाम offline आप लोग देने जाइएगा, पहले की तरह होगी या कुछ अलग होगी, ठीक है, कौन कौन से सेशन पे लागू होगा, चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही अपडेट आएगी कंफर्म नोटिफिकेशन आप लोग के पास मैं पहुंचा दूंगी, आप लोग को नोटिस जो है वो मेरे चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। ठीक है, और एग्जाम में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो पहले ही डिस्ट्रिक्ट की तरफ से जो है डिसाइड कर दिए जाते हैं, तो वो भी लिस्ट मैं आप लोग को शेयर कर दूंगी कि कौन कौन से एग्जाम में आपके जो है पूछने वाले हैं, गवर्नमेंट की तरफ से कौन कौन से क्वेश्चन जो है आप आपको पूछे जाने वाले हैं। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा और पूरी वीडियो को सुनिएगा, हर एक वीडियो को देखिएगा, क्या पता कौन सी वीडियो में कौन सी अपडेट आ जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप लोग ऑनलाइन एग्ज़ाम देना चाहते हैं या offline exam देना चाहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले चीज़ आपको बता दें कि आखिर ये डिसीजन क्यों लिया जा रहा है। ठीक है, ये कौन कौन से सेशन पे लागू होगा। देखिए, जो नए एग्ज़ाम्स होंगे, अभी कौन कौन से एग्ज़ाम होंगे नए, 2021 सेशन के स्टूडेंट का जो कि सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम होगा, 2022 के स्टूडेंट हैं जिनका कि फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम होगा। ठीक है, 2023 में, तो ये दो सेशन का एग्ज़ाम अभी 2023 में जो है वो चलने वाला है। उसके साथ साथ आपको बता दें कि जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि सप्लीमेंट्री के स्टूडेंट हैं, काफ़ी ज़्यादा सप्लीमेंट्री के बैक वाले स्टूडेंट हैं, एनुअल सप्लीमेंट्री वाले स्टूडेंट हैं, इन सभी स्टूडेंट का भी एग्ज़ाम जो है वो होगा, क्योंकि ये भी बहुत सारे स्टूडेंट फेल हैं, बहुत सारे स्टूडेंट परीक्षा दिए हैं फिर भी फेल कर गए हैं, फिर से एग्ज़ाम देंगे। ठीक है, तो ऐसे भी काफ़ी स्टूडेंट बचे हुए हैं जिनका कि एग्ज़ाम होना है। बाकी नए स्टूडेंट तो हैं ही और पुराने स्टूडेंट भी हैं, तो जब होगा तो सभी का एक तरीके से ही एग्ज़ाम लिया जाएगा। सबसे पहले न्यू स्टूडेंट की बात कर लेते हैं जो 2021 और 2022 सेशन के हैं, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के। आप लोगों के बारे में ही ज़्यादा जो है मीटिंग चल रही है कि नए स्टूडेंट जो हैं, नए सेशन के स्टूडेंट हैं, उनका offline exam कराया जाए जैसे पहले होता था। देखिए, ऑनलाइन के कारण क्या हो रहा है कि स्टूडेंट फेल कर रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट फेल कर रहे हैं, पहले इतने ज़्यादा स्टूडेंट फेल नहीं होते।
अब जो है बहुत सारे स्टूडेंट जो है फेल कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन जब से एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ है तभी से, ठीक है। तो ये कैसे होगा, ये देखिए ऑफलाइन एग्ज़ाम जो है कुछ अलग तरीके से होगा, जैसे पहले होता था उस तरीके से नहीं होगा। पहले क्या होता था, ऑफलाइन एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जो है वो चीटिंग करते थे, चीटिंग करते थे और एक दूसरे का देख के लिख लेते थे और उसके बाद वो पास हो जाते थे। जैसे मान लीजिए एक क्लास में एक बेंच है, ठीक है, इस पर तीन स्टूडेंट को बिठाया जाता था, ठीक है, तीन स्टूडेंट को बिठाया जाता था। अब जो है जब ऑनलाइन एग्ज़ाम्स हो रहे हैं तो ऑनलाइन एग्ज़ाम्स में एक कंप्यूटर पे सिर्फ एक ही स्टूडेंट रहते हैं। उसी तरीके से जब ऑफलाइन भी एग्ज़ाम होगा तो एक बेंच पे सिर्फ और सिर्फ एक स्टूडेंट को बिठाया जाएगा, ठीक है। तो इस इस कारण से जो है स्टूडेंट चीटिंग भी नहीं कर पाएंगे। एक बेंच पे तीन स्टूडेंट को नहीं बिठाया जाएगा ताकि वो एक दूसरे का देख के ना लिख सके। तो इस तरीके से कुछ डिसीजन लिया जा रहा है सभी स्टूडेंट को पास करने का, ठीक है। उसके साथ साथ आपको बता दें कि जो नए स्टूडेंट हैं इन सभी के लिए मीटिंग्स चल रही है कि इनकी ऑफलाइन एग्जाम, सारी एग्जाम, चाहे आपकी थ्योरी की एग्जाम हो या फिर आप लोग के practical वगैरह के तो offline होते ही हैं। आप लोग के ईडी के एग्ज़ाम भी आजकल ऑनलाइन हो रहे थे, इसको भी practical, ईडी, थ्योरी सभी एग्ज़ाम्स को अब offline फिर से कन्वर्ट करने की कोशिश की जा रही है। उसके साथ एक और प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि स्टूडेंट जितने कंप्यूटर होते हैं, जितने स्टूडेंट होते हैं उतने कंप्यूटर नहीं होते हैं, तो काफ़ी लेट हो जाता है एग्ज़ाम में, ठीक है, वो भी समस्या दूर हो जाएगी। और जो सप्लीमेंट्री वाले स्टूडेंट हैं उनका भी अब offline ही कर दिया जाएगा, ठीक है। अभी मीटिंग चल रही है, इसके ऊपर बात चल रही है कि आखिर किया जाए कि नहीं किया जाए। कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं ऑनलाइन ही सही रहता है, ऑनलाइन में जो है स्टूडेंट को प्रॉब्लम नहीं होता है, जितने मार्क्स रहते हैं उतने ही आ जाते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं नहीं offline ही सही रहता था, पहले इतने ज़्यादा स्टूडेंट फेल नहीं होते थे जितने अब हो रहे हैं। माइनस वन जीरो की समस्या, ये समस्या, वो समस्या, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है क्रिएट हो रही है, ठीक है। तो सभी लोग अपनी अपनी बातें रख रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से, जिसमें final डिसीजन जो है फाइनली डीजीटी का ही होगा। तो डीजीटी को जो सही लगेगा वही final लिया जाएगा और उस पर सिग्नेचर फाइनली कर दिया जाएगा और नोटिस जारी कर दिया जाएगा। स्टूडेंट की बात जो है काफ़ी वैल्यू रखती है, इसलिए आप लोग कमेंट में बताइएगा कि आप लोग ऑनलाइन एग्ज़ाम चाहते हैं कि ऑफलाइन एग्ज़ाम चाहते हैं। आप लोग का ही बात जो है डीजीटी ज़्यादा ध्यान देती है कि आखिर स्टूडेंट क्या बोल रहे हैं, बाकी सभी क्या बोल रहे हैं उस पर उतना मैटर नहीं करता है। स्टूडेंट को क्या सही लग रहा है, क्या उनको सही का मतलब ये है कि उनको ईजी क्या लग रहा है, उनको प्रॉब्लम किस चीज़ में नहीं हो रही है, ठीक है। एग्ज़ाम तो एग्ज़ाम है, चाहे ऑनलाइन दीजिए offline दीजिए, सभी आपको खुद से ही सॉल्व करना है, कहीं चीटिंग वगैरह अब तो होगी नहीं, अब काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गई है। इसलिए अब जो है जितने भी आप लोग आईटीआई के स्टूडेंट हैं, आप लोग तैयार हो जाइए एग्ज़ाम देने के लिए और ऑफलाइन एग्ज़ाम देने के लिए तैयार हो जाइए। अब पल पल की खबर ये कब से लागू होगा, इसी एग्ज़ाम से लागू होगा या नेक्स्ट एग्ज़ाम से लागू होगा, वो पल पल की खबर आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिलेगी। और लिस्ट जारी जैसे ही हो जाएगा, कौन कौन से स्टूडेंट ऑफलाइन एग्ज़ाम देंगे, कौन कौन से स्टूडेंट ऑनलाइन एग्ज़ाम देंगे, ठीक है, उसमें लिस्ट आएगा और उस लिस्ट में आप लोग का नाम भी सर्च करके मैं दिखा दूंगी। अपना अपना नाम कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ एक और चेंजेस आई है आप लोग के एग्ज़ाम में कि जो result है वो result उसी टाइम भी शो हो सकता है। जिस टाइम आप लोग एग्ज़ाम दीजिएगा, एग्ज़ाम देने के कुछ ही टाइम दस दिन के अंदर अंदर आप लोग का result आ जाएगा।
यानी कि अब आप लोगों को महीनों, दो महीने, तीन महीने वेट नहीं करना है बिल्कुल भी रिजल्ट के लिए। जैसे कि अभी भी जब ऑनलाइन भी एग्ज़ाम होता है फिर भी एक महीने कम से कम वेट करने पड़ते हैं रिजल्ट के लिए, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। एग्ज़ाम होगा, दस दिन के अंदर आपका रिजल्ट हाजिर रहेगा, ठीक है। डीजीटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा चेंज कर रही है आईटीआई को। अब आईटीआई को काफ़ी आगे बढ़ाया जाएगा और आईटीआई के स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा जॉब्स मिलेगी, ठीक है। आईटीआई के स्टूडेंट को जॉब देने की पूरी तैयारी है, गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब काफ़ी आगे बढ़ाया जाएगा, जिसके कारण इसके एग्ज़ाम को थोड़ा सा हार्ड किया जा रहा है, थोड़ा सा जो है अच्छी तरीके से लेने की तैयारी चल रही है। स्टूडेंट अपने मन से एग्ज़ाम सॉल्व करे, क्वेश्चन सॉल्व करे और अपने मन से पास करे। तो आपको बता दें कि जितने भी स्टूडेंट हैं ये सभी सुविधा आप लोगों को अब मिलने वाली है। अब आप लोग कभी भी पीछे नहीं रहिएगा। जो भी न्यू स्टूडेंट है या फिर ओल्ड स्टूडेंट है, सभी को जॉब्स देने की पूरी तैयारियां चल रही हैं ताकि स्टूडेंट जो है वो पीछे ना रहे, आईटीआई के स्टूडेंट बिल्कुल पीछे ना रहे। और उसके साथ साथ आपको बता दें कि काफ़ी हाईएस्ट नंबर के साथ आपको पास किया जाएगा। जी हाँ, हाईएस्ट नंबर दे करके सभी स्टूडेंट को पास किया जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काफ़ी कम नंबर आते हैं आईटीआई में, स्टूडेंट जो है क्वेश्चन सॉल्व भी करते हैं फिर भी उनके नंबर को जो है काट लिया जाता है। तो ये अब बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। अब आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को काफ़ी ज़्यादा हाईएस्ट नंबर डीजीटी देगी और आप लोग को पास करेगी, ताकि आप लोग को गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब में नंबर में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो आप लोग तैयार हो जाइए न्यू तरीके से एग्ज़ाम देने के लिए। तो जितने भी स्टूडेंट हैं, तो आप लोग क्या चाहते हैं, ये वीडियो आप लोगों को कितना सही लगा है आप लोग नीचे कमेंट में बताइएगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा।